Welcome everybody, बहुत स्वागत है आपका। इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करने वाला हूं कि कैसा जो है वो आप सभी को एसएससी के जो है वो Selection Post Phase IX में जो है वो आप सभी को कैसा EWS Certificate लगने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपकी कोई भी जो डाउट हो, क्वेरी हो, पूरी इस वीडियो में मैं आप सभी को क्लियर कर दूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि क्या-क्या पॉइंट्स जो है वो इस वीडियो में मैं लेने वाला हूं। तो कुछ इंट्रोडक्शन जैसा कि अभी मैंने आपको दे चुका है, Crucial date बहुत इंपॉर्टेंट है, वैलिडिटी सर्टिफिकेट की एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, फॉर्मेट कैसा होगा, सर्टिफिकेट आपने अगर, अगर आपके पास नहीं है तो आप कैसे बनवा सकते हैं, अगर वैलिड सर्टिफिकेट नहीं होगा तो क्या होता है, प्रोविजनली एक्सेप्टेड और क्लियर क्या है, स्टेट एंड सेंट्रल क्या है, और कुछ बोनस टिप्स। तो watch this video till end ताकि जो ये टेन पॉइंट्स मैंने चूज़ किए हैं वो सारे आपके कवर हो पाएँ। देखिए Crucial date क्या होता है, सबसे पहले Crucial date जानना जरूरी है। तो जो last date of form filling होता है उसी को जो है वो हम लोग क्या कहते हैं, Crucial date. तो यहाँ पे देखिए ये जो लिखा हुआ है ना last date of receipt application, यही Crucial date है। Crucial date का क्या इंपॉर्टेंस है वो मैं आपको बताता हूँ, वो आगे मैं आपको भी बताऊँगा कि देखिए जब भी आपका सर्टिफिकेट होता है तो वो Crucial date के पहले का होना चाहिए। ये सभी जो है वो डिटेल्स जो है वो आप सभी को पता होनी चाहिए before applying for the any examine. Okay, तो आप कोई भी सरकारी गवर्नमेंट जॉब की एग्ज़ाम अगर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि Crucial date जो होती है उससे पहले का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। Crucial date क्या होता है, last date of form filling, means जिस दिन जो है आपका अंतिम दिन फॉर्म फिल होगा उस दिन तक का जो है वो उससे पहले का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। देखिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन है जो जो पैराग्राफ 3.3 है, इसमें आप देखोगे कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि ईडब्ल्यूएस के candidates के लिए ये जो है वो आपको पूरी डिटेल दी गई है। तो जो स्टूडेंट्स EWS Certificate का बेनिफिट लेना चाहते हैं उनको जो है वो Annexure-11 में जो है वो एकदम अच्छे से जो है वो फॉर्म जो है वो होना चाहिए और ये Competent Authority इन सभी से जो है वो बना होना चाहिए। वो सब क्या है वो भी मैं आपको आगे लेटर स्टेज में बताऊँगा। और उसके आगे देखिए यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्या है कि the crucial date, okay, crucial date जो है वो आपका सबमिटिंग का क्या हुआ है कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं पच्चीस दस दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार इक्कीस, सॉरी, ओके, पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस। तो ये जो है वो लास्ट डेट है, इससे पहले का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। ओके, और आपका पास, आपके पास जो है वो सर्टिफिकेट तब तक provisional मीन्स आपको प्रोविजनली एक्सेप्ट किया जाएगा जब तक जो है वो जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट है आपका, ओके, वो आपको जब तक जो है वो हायर नहीं कर लेते हैं तब तक जो है वो सभी चीज़ें आपकी provisional रहेंगी, सब कुछ क्लियर नहीं होगा। ओके, तो याद रखें कि आपके पास सर्टिफिकेट जो है वो कब से पहले का होना चाहिए, पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस का। ओके, तो Crucial date के बारे में मैंने आपको बता दिया है। और Crucial date देखिए यहाँ पे सभी के लिए लिखा गया हुआ है, सिर्फ ईडब्ल्यूएस के लिए ही बात नहीं लिखा गया है। यहाँ देखिए S C, S T, O B C, P W D, इन सभी के लिए जो है वो क्या है पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस जो है वो Crucial date है, यानी कि उनका सर्टिफिकेट जो है वो पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस से पहले का बना होना चाहिए। तो इसका क्या मतलब है कि अगर आप दो साल पहले का सर्टिफिकेट दोगे तो आपका एक्सेप्ट होगा? जी नहीं, वो बात भी नहीं है। ओके, तो देखिए और जो पॉइंट्स है वो मैं आपको लेता हूँ डिस्कस में।
देखिए यहाँ पे जो है वो आप सभी को मैंने दो पॉइंट्स अभी तक क्लियर कर दिया है और यहाँ पे इस पॉइंट की बात करते हैं वैलिडिटी। तो देखिए आपकी EWS की सर्टिफिकेट की जो वैलिडिटी होती है वो होती है वन फाइनेंशियल ईयर, ओके। और, और ये जो है वो जैसे अगर आप सर्टिफिकेट अप्लाई करोगे, ओके, तो मैं आपको जो जो है वो थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ डिटेल में ताकि आपको कोई भी आगे कभी भी डाउट नहीं रहे। एक अप्रैल, ओके, एक अप्रैल 2021 के बाद अगर आपका सर्टिफिकेट बनता है तो वो 31 मार्च 2022 तक ही वैलिड होगा, ओके। ये है जो है वो वैलिडिटी होती है सर्टिफिकेट की। अगर आप कोई भी सर्टिफिकेट बनवाते हो EWS या फिर OBC NCL, NCL की मैं बात कर रहा हूँ मेनली, तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च तक ही वैलिड होता है। जैसे आपको जो है वो 25 अक्टूबर तक फॉर्म फिलअप करना है और अगर आपने सर्टिफिकेट अभी बनवाया सपोज 20/10 तक, ओके, 20/10/2021 तक आपने फॉर्म सर्टिफिकेट बनवाया, तो आपको जो सर्टिफिकेट है वो 31/3 तक वैलिड रहेगा। उसके बाद जो है उसकी वैलिडिटी ख़त्म हो जाएगी। मीन्स कोई भी फॉर्म अगर उसके बाद निकलती है तो आप ये वाला सर्टिफिकेट नहीं दे सकते। लेकिन अगर कोई भी सर्टिफिकेट जो है, कोई भी अगर एग्जामिनेशन निकलती है 2022 में 31 मार्च से पहले, तो आप जो अभी सर्टिफिकेट बनवाओगे वो सर्टिफिकेट आपका हूबहू काम में आ जाएगा, ओके। तो ये थी क्या किस चीज़ के बारे में जानकारी, वैलिडिटी के बारे में, ओके। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको इसके रिगार्डिंग दूंगा, ओके। इससे पहले जो है वो मैं आपको फॉर्मेट दिखा देता हूँ, जो कि फॉर्मेट आपको जो है वो स्पेसिफाइड करती है एसएससी। देखिए बात हो रही थी एनेक्सर 11 की, तो देखिए यहाँ पे जो है वो एनेक्सर 11 आपको दिखाई दे रहा होगा और यहाँ पे जो है वो आपको फॉर्मेट है, ओके। तो ऐसा ही जो है वो सेम फॉर्मेट रहता है, आप देख लो एक बार फॉर्मेट, ओके। तो ऐसा जो है यहाँ पे दो पेज में फॉर्मेट हो गया है, लेकिन दो पेज में आप सभी का फॉर्मेट नहीं होता है, ये जो है वो आपको एक पेज में ही आपको निकलवाना पड़ता है। तो मैं आपको एक पेज वाला जो है वो फॉर्मेट आप सभी को दिखा देता हूँ कि एक पेज वाला फॉर्मेट जो है वो कैसा होता है। तो एक पेज वाला जो फॉर्मेट है वो आपको कुछ ऐसा दिखेगा, ओके। देखो ये जो है वो एक पेज में ही फॉर्मेट है, इसको मैं आपको छोटा करके दिखाता हूँ। हाँ देखो ये जो है वो 2 नंबर पेज, तो ये बस एक पेज में ही है, ओके। अब देखिए इसमें जो डिटेल्स हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा और इसके नीचे जो है एक स्टूडेंट का जो है कैंडिडेट का EWS Certificate कैसा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, ओके। इससे पहले चीज़ें को समझ लीजिए ब्लैंक फॉर्मेट पे, उसके बाद जो है मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है वो गवर्नमेंट का नाम हो गया कि जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, सपोज आप यूपी से बिलोंग करते हो तो यहाँ लिखा आएगा उत्तर प्रदेश सरकार या फिर गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश। अगर आप महाराष्ट्र से बिलोंग करते हो तो गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र, ये सभी लिखाएगा। इसके बाद नीचे में लिखाएगा कि आप कहाँ से जो है वो इशू करवाया है आपने। अगर आपने सर्कल ऑफिसर से लिखवाया है, करवाया है तो वहाँ पे लिखा रहेगा इशूड बाय सर्कल ऑफिसर या फिर ये सभी चीज़ें, ओके। वह यहाँ पे जो है वो आपका सर्टिफिकेट नंबर होगा, ये सर्टिफिकेट नंबर बहुत ज़रूरी है और डेट, ये दो जो दोनों चीज़ें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। तो डेट जो है वो आपका एक अप्रैल, एक अप्रैल 2021 के बाद का होना चाहिए, ध्यान रखें 1 अप्रैल 2021 के बाद का होना चाहिए। इससे पहले का आपका सर्टिफिकेट होगा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी और आपका जो है वो सर्टिफिकेट जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो उस समय आपको कुछ इशू हो सकती है।
देखिए यहाँ पे जो है वो वैलिड ईयर है। ओके, तो वैलिड ईयर में क्या भराएगा, यहाँ वैलिड ईयर में भराएगा 2021 से 2022, ये जो है वो वैलिड ईयर में भराएगा। ओके, और यहाँ पे देखिए फाइनेंशियल ईयर है। ओके, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ओके, यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको फाइनेंशियल ईयर के लिए ब्लैंक छोड़ा हुआ है। तो यहाँ पे क्या लिखाएगा, 2020 से लेके 2021। ओके, तो ध्यान रखें कि वैलिड ईयर में जो है वो क्या होगा, करंट फाइनेंशियल ईयर जो कि 2021 से 2022, और फाइनेंशियल ईयर में क्या होगा, 2020 से 2021। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो ऐसी गलती कर देते हैं कि उनका अगर आप Selection Post की तैयारी के लिए मैं भी आपको सभी को कुछ टिप्स दे देता हूँ। जैसे यहाँ पे Selection Post की तैयारी के लिए आप कर सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हो कि ये 2020 की है लेकिन अभी 2021 की हाल ही में आएगी। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो कि 117 टोटल टेस्ट है। ओके, तो ये जैसे ही मैं यहाँ पे टैप करता हूँ तो देखिए यहाँ पे 2020 अभी लिखा हुआ है, लेकिन आपने आप सोच रहे हो कि अभी 2021 वाला क्यों नहीं आया। तो देखिए बहुत जल्द ही जो है वो अपडेट होगा, क्योंकि अभी तो फॉर्म ही फिल हो रही है। ओके, जब फॉर्म फिल हो जाएगी उसके बाद जो है आपको 2021 वाला भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे आपको बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 60 चैप्टर टेस्ट है और 33 फुल टेस्ट और 24 जो है वो प्रीवियस ईयर। इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है फुल टेस्ट और प्रीवियस ईयर। जब तक ये दोनों आप अगर कंप्लीट से नहीं देते हो तो फिर आपका जो है वो सिलेक्शन के थोड़े से जो है वो चांसेस कम रहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि प्रीवियस ईयर से आपको जो है वो ट्रेंड पता चलेगा और फुल टेस्ट से जो है वो आपको अपना पोटेंशियल पता चलेगा कि आप जो है वो कहाँ लाई कर रहे होगे। ओके, तो आप जो है वो प्रीवियस ईयर और फुल टेस्ट को हल्के में मत ले। अगर आप इसे नहीं करते हो तो शायद आपके जो है वो थोड़े चांसेस घटते हैं। ओके, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि ये कहते हैं कि प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट होता है ट्रेंड को समझने के लिए। ओके, तो देखिए यहाँ पे जो है वो चैप्टर टेस्ट को उतना ज़्यादा मैं ज़्यादा मैं जो है वो मैं प्रायोरिटी नहीं दूंगा, क्योंकि अगर आप चैप्टर्स इन सभी चैप्टर्स के लिए पहले से ही जो है प्रिपेयर कर चुके होंगे तो इससे कोई खास फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन जो आपको सबसे ज़्यादा जो है वो बेनिफिट देगा वो है फुल टेस्ट और प्रीवियस ईयर। तो देखिए फुल टेस्ट में जैसे यहाँ पे आपको देख सकते हो कि तीन जो है वो आपको फ्री में मिल जा रही है, तीन जो है वो फ्री में आप टेस्ट दे सकते हो। यहाँ पे आप देखो कि ग्रेजुएशन लेवल के लिए के लिए यहाँ पे आपको जो है वो फुल टेस्ट मिल रहा है। ओके, फिर यहीं पे जो है वो अभी आपको ये जो है वो इंटर लेवल पे लिए मिल रहा है और एक जो है वो मैट्रिक लेवल पे है। तो तीन टेस्ट तो आपको फ्री में मिल गई। आप जो है वो इन तीनों में से जो है वो अगर आप मन है तो तीनों दे दो या फिर कोई एक भी दे के देख सकते हो। ओके, और अगर आपको पसंद आए तो आप जो है वो इन सभी की जो है वो प्रीवियस ईयर इनकी जो फुल टेस्ट है वो सभी भी आप लगा सकते हो। देखो आप कि ग्रेजुएशन लेवल के लिए अलग से है, ओके, हायर सेकेंडरी यानी कि जो है वो ट्वेल्थ के लिए अलग से है और मैट्रिक वाले के लिए अलग से है। तो टोटल इलेवन इलेवन जो है वो मॉक टेस्ट के तौर पर आपको यहाँ पे मिल जा रहा है और उसके साथ ही जो है वो आप सभी को प्रीवियस ईयर भी मिल जा रहा है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर भी आप देख लो कि यहाँ पे जो है वो आठ प्रीवियस टेस्ट है ग्रेजुएशन के लिए, ट्वेल्थ वाले के लिए सेवन है और मैट्रिक वाले के लिए जो है वो सेवन नाइन है। तो ऐसे जो है वो आपको यहाँ पे शिफ्ट वाइज भी यहाँ पे मिल जाता है और इन सभी को जो है वो अनलॉक करने के लिए आप सभी को जो है वो पास परचेज करना पड़ेगा। लेकिन पास परचेज करने से पहले मैं आप सभी को बता देता हूँ कि आप सभी को जो है वो पहले फ्री वाला टेस्ट देना है और अगर आपको जो है वो अच्छा लगे, मीन्स टेस्ट बुक अच्छा लगे तभी परचेज करने, वरना पास परचेज करने से आपके पैसे बर्बाद हो जाएंगे और कोई भी बेनिफिट नहीं होगा। ओके, और एक बात का ध्यान रखें कि एक बार अगर आप पास परचेज करते हो तो उससे सभी एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हो। स्टूडेंट्स को यूजुअली डाउट होता है कि वो किसी एक एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं, लेकिन नहीं, इसे आप बहुत सारे एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं। पास को अनलॉक करने के लिए मीन्स आप अगर टेस्ट सीरीज़ को देना चाहते हैं, पूरे टेस्ट सीरीज़ को, तो आप जो है इसका पास परचेज कर सकते हैं। आप देख लें, अगर आप जो है वो सिर्फ एक एग्जामिनेशन की पर्टिकुलरली तैयारी कर रहे हैं और एक साल के अंदर जो है वो एग्जाम हो जाएगा तो ईयरली पास आपके लिए सही है। लेकिन अगर आपको जो है वो कुछ डाउट होता है कि भाई एसएससी की एग्जामिनेशन यूजुअली डिले होती हैं, तो उस केस में आप चाहे तो लाइफ टाइम पास भी परचेज कर सकते हैं। कभी जो है वो दो साल का ऑफर रहता है, कभी तीन साल का। अभी जैसे आप देख सकते हैं कि तीन साल का ऑफर है। ओके, तो टू नाइन्टी नाइन में जो है वो आप समझ सकते हो कि एक दिन का एक रुपये से भी कम पड़ रहा है अगर तीन सौ पैंसठ दिन के लिए आपको मिलता है तो, और यहाँ पे भी जो है वो आपको सस्ते में मिल जा रहा है। मैं आपको एक कूपन कोड दे दूंगा जिससे जो है ये प्राइसेस जो है आपको टू नाइन्टी नाइन और फोर नाइन्टी नाइन ये घट जाएंगी। बुक का कूपन कोड है six six T W X three या फिर J B Y Y one six. इन दोनों में से कोई भी कूपन कोड आप यूज़ कर सकते हैं और टेस्ट बुक ऐप को डाउनलोड करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कूपन कोड अप्लाई करने के लिए आप सभी को जो है यहाँ पे पास वाले सेक्शन पे आना होगा और ये जो आपको अप्लाई कूपन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे टैप करना होगा। जैसे ही मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ, यहाँ पे आपको कूपन कोड इंटर कर देना होगा six six T W X three. जैसे ही मैंने अप्लाई पे टैप किया तो देखिए प्राइसेस जो है वो घट गई। पहले जो है वो जब मैंने प्राइसेस दिखाई थी आपको तो, तो वो थी कितनी 299, तो ये घट के 270 हो गई, और ये जो है 499 थी तो ये घट के 450 हो गई। तो सिक्स सिक्सटी डब्ल्यू एक्स थ्री जो है वो कूपन कोड आप अप्लाई करके डिस्काउंट ले सकते हैं। और स्टूडेंट्स को एक डाउट रहती है, मिथ रहती है कि वो किसी एक एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं टेक्स्ट बुक से, लेकिन चार सौ एग्जामिनेशन, ओके, चार सौ एग्जामिनेशन की अगर आप तैयारी कर सकते हैं एक बार पास को परचेज करते हो, ओके। मैं आपको एकदम ऑनेस्टली बता रहा हूँ कि टेक्स्ट बुक जो है वो किस किस के लिए अच्छा है, ओके। तो अगर आप एसएससी की एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो बहुत अच्छा है, रेलवे के लिए भी ठीक है, बैंकिंग के लिए भी ठीक है, सिविल सर्विसेज के लिए उतनी अच्छी नहीं है, ओके। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ ताकि आपको जो है वो कोई भी डाउट ना हो। प्रोफेशनल स्किल्स की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ से आप मत करें। इंश्योरेंस के कुछ एग्जामिनेशन के लिए अच्छे हैं। इंजीनियरिंग रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन की बात करूँ तो इसमें भी ठीक ठाक, लेकिन सभी के लिए अच्छे नहीं। डिफेंस के लिए बहुत अच्छा है, पुलिस के कुछ एग्जामिनेशन के लिए अच्छे हैं, टीचिंग के सी टी ई टी के लिए अच्छा है, ओके, एस टी ई टी के लिए उतना अच्छा नहीं रहता है। तो अदर गवर्नमेंट एग्जामिनेशन ये सभी फालतू, ये सभी फालतू, ओके, एम बी ए ये सभी आप मत करो, ओके। इन सभी के लिए अगर आप ले रहे हैं तो आप मत जाएं, क्योंकि इससे जो है वो आपके बस पैसे ही डूबेंगे। लेकिन अगर आप SSC, railway, banking, defence, police और इंश्योरेंस, टीचिंग एग्जाम, इन सभी में से किसी की भी तैयारी कर रहे हो तो आप जो है वो टेक्स्ट बुक पर ट्रस्ट कर सकते हो कि इसकी जो लेवल है वो एकदम मैच करती है आपके एग्जामिनेशन से। और लगभग जो है वो दस, टेन मिलियन स्टूडेंट्स जो है वो अपनी इस ऐप से तैयारी करते हैं। तो आप समझ सकते हो कि दस करोड़ जो है वो, सॉरी एक करोड़ जो है वो स्टूडेंट जो है इस ऐप पर ट्रस्ट करते हैं। और इसकी रेटिंग एंड रिव्यू भी आप देख लेना, इसकी रेटिंग एंड रिव्यू भी अच्छी है। तो I hope कि मैंने आपको जो है वो कुछ पास के लिए भी बता दिया, तो आप जिससे अपनी तैयारी कर सकते हैं। वैलिड ईयर और फाइनेंशियल ईयर दोनों जो है वो एक हो जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए, ओके। दोनों जो है वो डिफरेंट रहता है, तो आप इस बात का ध्यान रखें, ओके। यहाँ पे फिर नीचे आते हैं तो आपका बेसिक डिटेल्स सभी रहेगा, यहाँ पे यहाँ पे आपका बेसिक डिटेल्स रहेगा और उसके बाद जो है वो नीचे आते हैं तो फिर आपका जो है वो बेसिक डिटेल्स रहेगा कि आपका नाम क्या हुआ। ओके, यहाँ पे आप कौन से कास्ट से बिलोंग करते हो और यहाँ पे जो है वो जिस भी ऑफिस से आप बनवाओगे यहाँ पे पासपोर्ट साइज़ पे जो है वो सेल्फ अटेस्टेड लिखा रहेगा। सेल्फ अटेस्टेड साइन कैसे होता है आप सभी को पता होगा, नहीं पता हो तो मैं बता दूँ कि जैसे ये फोटो हो गई आपकी, ओके, सपोज कि आपकी फ़ोटो है तो उस पर जो है वो कलम से आपको जो है यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड ऐसे लिख के, ओके, और यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर देना है। ओके, सिग्नेचर ऐसे कर देना है। मैं सिग्नेचर लिख रहा हूँ लेकिन आपको अपना नाम लिखना है वहाँ पे। ओके, जैसे आप सिग्नेचर करते हो तो ऐसे जो है वो आपका एक पेज का सर्टिफिकेट बन जाएगा। अब ये कहाँ कहाँ से बनवाना है उसके बारे में भी मैं आप सभी को बता देता हूँ। देखिए तो जैसे ही Annexure 1 में मैं आ चुका हूँ तो इसमें जो है वो आपको क्या लिखा हुआ है कि आपका जो EWS है वो कहाँ कहाँ से बना होना चाहिए। तो आपका EWS जो है वो यहाँ पे ध्यान दीजिए, district magistrate, additional district magistrate, deputy commissioner, ये सभी जितने भी लिखे हुए हैं उनसे चीफ प्रेसिडेंसी, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इतने जितने भी हैं। ओके, तो यहाँ से जो है वो आप सभी का बना हो सकता है। अब देखिए इसमें जो है वो सबसे आसान, ओके, और सबसे जो है वो इफेक्टिव और आसान, मतलब कि सस्ते सुविधे में आपका होने वाला है, वो है तहसीलदार से। ओके, मैं जो है वो और मीन्स क्योंकि ये जो तहसीलदार है वो हर ब्लॉक में रहता है। ओके, और तहसीलदार से बनाना आसान है, तो अगर आपका जो है वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से एक बार में बन जाता है तो ठीक है, बनवा लीजिए, लेकिन मैं आपके जो है वो ईज़ के हिसाब से बता रहा हूँ। अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का है वो भी चलेगा, आपका एसडीओ है वो भी चलेगा, सीओ है वो भी चलेगा, इतना जो मैंने बताया इन सभी से जो है वो आपका होना चाहिए मिनिमम। इससे जो है वो अदर कोई भी Competent Authority है तो उनका जो है वो वैलिड नहीं होगा। ओके, तो I hope कि मैंने इसके बारे में बता दिया कि कहाँ कहाँ से अगर आप बनवाएंगे तो आपका वैलिड होगा। मैं आपको अब जो है बता देता हूँ कि आप सभी को जो है वो सर्टिफिकेट जो है वो कहाँ, एक फॉर्मेट जो कि मैं एक स्टूडेंट का मैंने लिया हुआ है कि आप सभी को कैसा बनता है सर्टिफिकेट, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए एक स्टूडेंट का है, ये स्टूडेंट जो है वो बिहार से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि पहले क्या लिखा हुआ है, पहले लिखा हुआ है कि जो भी स्टेट है वहाँ जहाँ से बनवाया है इन्होंने वो, ओके। उसके बाद जो है ये सर्टिफिकेट डेट बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर, ओके। तो देखिए इनका जो है वो वैलिड ईयर और फाइनेंशियल ईयर पे अगर आप ध्यान दें, ओके, मैं कलर बदल लेता हूँ, हाँ, वैलिड ईयर और फाइनेंशियल ईयर पे अगर आप ध्यान दें तो देखिए वैलिड ईयर कितनी है 2021-22 और फाइनेंशियल ईयर कितना है 2020-21। तो आप जो है वो इसका भी स्क्रीनशॉट चाहे तो ले सकते हैं कि ऐसा ही जो है वो आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए। और आप सभी को देखिए ये जो है वो, और मैं आप सभी को चीज़ें दिखाता हूँ। तो देखिए नीचे में जो है वो डिजिटली साइन सर्टिफिकेट है, तो यहाँ पे कोई मोहर की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते होंगे कि कोई भी सील नहीं है, कोई भी सिग्नेचर नहीं है, कोई भी मोहर नहीं है, तो ये भी 100% वैलिड है। और अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तो इसको भी उतनी ही प्रायोरिटी दी जाएगी या फिर इतना ही वैलिड होगा जितना कि एक हैंड वाला। ओके, अब तो अधिकतर स्टेट्स में जो है वो डिजिटल ही बनने लगा है, तो आपका डिजिटल वाला 100% एक्सेप्टेड होगा।
अभी देखिए इसके बाद जो है मैं आप सभी को दिखा दूं कि इसमें जो है वो आपको वैलिड ईयर और फाइनेंशियल ईयर पर ध्यान देना है। सर्टिफिकेट नंबर देख लीजिए आप लोग, ओके, और डेट, ओके, डेट देखिए यहाँ पे दो दो है डेट आपको दिखाई दे रही होगी, दो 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 डेट दिखाई दे रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि पहले जो है वो स्टूडेंट ने क्या किया कि पहले जो है वो किससे बनवाया, पहले जो इन्होंने बनवाया आरओ से, ओके, आरओ मतलब कि रेवेन्यू ऑफिसर या फिर सर्कल ऑफिसर जिसे बात कहते हैं हम लोग, ओके। उसके बाद जो है इसने जो है स्टूडेंट ने जो है वो एसडीओ से बनवाया, ओके। तो काउंटर साइन ऐसे ही होता है, पहले जो है अगर आप बनवाना चाहते हैं तो पहले सीओ से बनेगा, फिर जो है वो एसडीओ से बनेगा और फिर जो है वो एसडीएम से बनेगा या एसडीएम डीएम से बनेगा। तो तीन लेवल पे ऐसे जो है वो काम होता है। तो सबसे इसलिए आसान मैंने कहा था कि सीओ वाला है। देखिए स्टूडेंट, इस स्टूडेंट्स का भी जो है वो सीओ वाला सबसे पहले बना हुआ है। सीओ वाला कब है, अठारह अट्ठाईस छः में है और एसडीओ वाला जो है वो दो सात में है। तो ऐसे ही आप भी अपना सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, ओके। तो I hope कि इतनी सारी जानकारी मैंने आप सभी को दे दी। अब देखिए इसमें कुछ कुछ देख लेता हूँ कि क्या क्या पॉइंट्स हो गए। तो इंट्रोडक्शन हो गया, Crucial date हो गया, वैलिडिटी हो गई, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन फॉर्मेट ये सभी हो गई। कैसे सर्टिफिकेट लेना है इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि आप जो है वो अपने नियरेस्ट कोई भी एडवोकेट हो उनसे संपर्क कर सकते हैं, या फिर आप खुद ब्लॉक जा सकते हैं। तीसरा जो है वो आप साइबर कैफ़े वाले से विजिट कर सकते हैं। चौथा कि अगर आप कोई सीएससी सेंटर है तो वहाँ से अप्लाई करवा सकते हैं। तो इतने सारे जो है ऑप्शन मैंने आपको बता दिए, आप कोई भी ऑप्शन जो है वो चूज़ कर लें अपने अनुसार जो भी आपको इजी पड़ता हो। अब देखिए बात आती है कि अगर आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट नहीं होगा तो क्या होगा। देखिए वैलिड सर्टिफिकेट अगर आपके पास नहीं होगा तो फिर आपको EWS का आरक्षण का बेनिफिट नहीं मिलेगा, सीधी सी बात है। और अगर आप कट ऑफ नहीं कर पा क्लियर कर पा रहे होंगे तो आपको जो है वो candidature जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। देखिए कुछ प्रोविजनली और क्लियर क्या होता है, जब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है तो उससे आपसे आप, आपसे जो है उस समय सर्टिफिकेट मांगा जाता है और आपका जो सर्टिफिकेट है वो Crucial date से पहले का होना चाहिए, ओके। तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो कब से कब का होना चाहिए, एक चार इक्कीस के बाद, और आपका सर्टिफिकेट जो है वो पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस इसके बीच का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ओके। इससे पहले नहीं चलेगा और इससे बाद नहीं चलेगा। तो I hope कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ओके। उसके बाद देखिए कि प्रोविजनली और क्लियर क्या होता है कि अगर <clears throat> certificate आपका क्लियर है, है आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो क्लियर मिलेगा, नहीं तो provisional में डाल दिया जाएगा। स्टेट लिस्ट और सेंट्रल लिस्ट पे मैंने जो है वो भूल गया, मैं आप सभी को बता देता हूँ कि देखिए यहाँ पे जो फॉर्मेट है, ओके, यहाँ पे सेंट्रल लिस्ट लिखा हुआ है, तो सेंट्रल लिस्ट लिखा रहे तो ज़्यादा सही है, ओके। जो भी सर्टिफिकेट हो आपका सेंट्रल लिस्ट, एक जो फॉर्मेट स्टूडेंट का जो मैंने लिया है उसका देखिए तो उसका जो है वो सेंट्रल लिस्ट लिखा हुआ है। तो आप भी ध्यान दें कि जब भी आप सर्टिफिकेट बनवाएँ तो यहाँ सिर्फ स्टेट लिस्ट नहीं लिखा हो, यहाँ स्टेट एंड सेंट्रल लिस्ट दोनों लिखा हो, ओके। तो I hope कि ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। उसके बाद जो है वो एक लास्ट पॉइंट क्या था, हाँ बोनस टिप्स, तो उसके बारे में एग्जाम के बारे में भी मैंने आपको जो है वो बीच में बता दिया। तो I hope कि मैंने जो है वो मैक्सिमम पॉइंट्स कवर कर दिए हैं। और ध्यान दे कि आपका सर्टिफिकेट में नेम, ये फादर्स नेम, इन सभी चीज़ में गलती नहीं हो। स्टूडेंट यूजुअली गलती गलती कर देते हैं, तो गलती जैसे ही अगर आप देखते हो कि आपका सर्टिफिकेट बन के आया उसमें कुछ गलत है तो आप उसको सुधार के लिए भेज दो। ज़्यादा टाइम जो है वो मत लगाओ आप, क्योंकि आपको सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय रिक्वायर रिक्वायर्ड होगा। तो आई होप कि मैंने आपको जो है वो कैसे जो है वो सभी चीज़ें बनवानी है ई डब्ल्यू एस की, वो मैंने बता दिया है। Instead if you have any doubt you can comment in the comment box and thanks for watching the video and have a good day.